नमस्कार मित्रों, BICE E-LEARNING स्टूडियो से फिर एक बार merasangharsh और मेरी safalta का ये तीसरा एपिसोड लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं। आज जिस व्यक्तित्व को, जिस शख्सियत को मैं आपसे रूबरू करा रहा हूं, उस व्यक्ति के जीवन में चुनौतियां, संघर्ष अकेले नहीं रहे। एक पहाड़ की भांति जब सामने संघर्ष और चुनौतियां, कठिनाइयां, परेशानियां जब आकर के खड़ी हो जाती है, तो ऐसे में एक व्यक्ति girdharsinghranda सामने उठ खड़े होते हैं और किस तरह से इन सारे झंझावतों का मुकाबला करते हैं। आइए हम आपसे बात करते हैं। गिरधर सिंह जी, BICE E-LEARNING स्टूडियो में आपका स्वागत।
प्रणाम सर, आपका और BICE E-LEARNING स्टूडियो का बहुत बहुत आभार। आपने इस मंच के लिए मुझे उपयुक्त मानकर चुना और अवसर प्रदान किया।
देखिए, बात यह है कि हमारा उद्देश्य ऐसे लोगों को सामने लाना है जो हमारी युवा पीढ़ी को मोटिवेशन दे सके और जो थक करके, हार करके बैठ गए हैं, उन्हें लगे कि नहीं नहीं, जिंदगी का मकसद अभी भी कुछ और है। आइए गिरधर सिंह जी से कुछ बातें करते हैं। गिरधर सिंह जी, आपका जन्म कहाँ हुआ और वो परिस्थितियां आपकी प्राइमरी स्कूल की पढ़ाई से संबंधित क्या रही?
सर, अ, मेरा जन्म यहीं बाड़मेर से 12 किलोमीटर दूर गांव उण्डखा में हुआ। शुरुआती पढ़ाई हमारे अध्यापक जी ने हमें सीधे दूसरी क्लास में ही एडमिशन दिया था और दूसरी से लेकर तीसरी तक, दूसरी तीसरी 2 साल तक गांव के ही हमारे दांदूपुरा में स्कूल है, उसी में हुई।
हम्म,
तीसरी से लेकर आठवीं तक मेरी पढ़ाई राजकीय उच्च प्राथमिक विद्यालय उण्डखा में हुई।
अच्छा।
तो दूसरी तीसरी तक तो ठीक थे। फिर जब हम गांव के स्कूल में जाने लगे तो हमारे परिवार की परिस्थितियां ऐसी नहीं थी, ना ही कोई परिवार में ऐसा कोई बैकग्राउंड था जिनका कोई पढ़ा लिखा हो और जिनकी सोच मतलब पढ़ाई के प्रति ये हो कि भाई बच्चे पढ़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे, इतनी नहीं थी।
हम्म, अच्छा। हम्म हम्म,
और बड़ा भाई तो दोनों पैरों से विकलांग थे और माताजी और पिताजी थे वो अशिक्षित थे, उनको पढ़ाई के बारे में इतना मतलब।
अच्छा। नहीं तो उनका पिताजी का उस समय क्या काम था?
पिताजी का काम सर घर पे ही खेती बाड़ी का वही काम था।
और
उण्डखा से जब आपने आठवीं पास की, उसके बाद में फिर आपको लगा नहीं कि मैं मेरी खेती में लग जाऊं और पढ़ाई को छोड़ दूं?
जी।
पढ़ाई छोड़ी नहीं और आप फिर आगे चले गए, तो क्या स्थितियां रही?
सर 8वीं से पहले ही अ अ, मन में कई बार ख़्याल आते थे, मतलब एक बाल मन, एक बच्चे का जो मन होता है, तो जब हम पढ़ाई नहीं कर पा कर पाते हैं तो मन में एक विचार तो आते हैं कि भाई पढ़ाई छोड़ दे या फिर इधर-उधर अ, जब पढ़ाई का माहौल नहीं हो तो निश्चित रूप से मतलब निराशा के भाव तो आते ही है।
हम्म।
तो मैं जब अ, तीसरी क्लास से लेकर 8वीं में जब गांव के स्कूल में जाता था, तो हमारे अ, चप्पल तो सर पैरों में तो होने का कोई सवाल ही नहीं था।
हम्म।
और जो निक्कर होती थी वो उसके पीछे कारियाँ लगी हुई होती थी।
हम्म।
और जो उस समय सर 20 रुपए का रेडीमेड का अ, शर्ट आता था।
अच्छा।
स्कूल का 20 रुपए का रेडीमेड का शर्ट आता था और 20 रुपए की निक्कर आती थी, वही पहन के जाते थे।
हम्म।
और सर मैं वास्तव में बताता हूँ कि उस टाइम जो ये अंबुजा सीमेंट के कट्टे आते थे ना, उस कट्टे को सील कर उसके अंदर जो अ, कॉपियाँ वगैरह थे, जो स्लेट पेन पेंसिल वो लेकर जाते थे।
अच्छा।
उसके बाद में मैं जब 8वीं क्लास तक पढ़ता था तो हमारे, मुझे आज भी अच्छे तरीके से याद है जब ये वो मिराज अ, सॉरी 2100 गुटका आता था, उसका जो अ, थैला बना हुआ होता था ना, जब किताबें जब ज़्यादा बढ़ गई तो 2100 गुटके वाले थैले में हम किताबें डाल कर ले जाते थे।
हम्म। जो श्रोता हमारे अभी गिरधर सिंह जी को सुन रहे हैं, आप देख रहे हैं कि उस समय ये आधुनिक बैग नहीं थे। हम लोग भी थैलियां ले जाया करते थे जब पढ़ते थे, तो उस समय हमारे पास में एक तो पाटी हुआ करती थी, स्लेट जिसे आप कहते हैं, स्लेट और पेंसिल और एक दो कॉपियां किताबें होती थी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। लेकिन वर्तमान में आप देख रहे हैं तो बस्ते इतने भारी हो गए हैं कि बच्चों के वजन से भी बस्ते भारी हैं। लेकिन उस समय गिरधर सिंह जी के पास में बस्ते के लिए भी पैसे नहीं थे, और ऐसी स्थिति में जब कट्टे या और कोई इस तरह का साधन मिला तो उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और वो लेकर के भी आगे बढ़े। और आप सोने चांदी के अगर बैग में भी ले जाएंगे तो पढ़ना अलग है, चीजें किस में रखते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है। आठवीं पास करने के बाद कहाँ हुआ, क्या हुआ?
8वीं पास करने के बाद में सर अ, मैं हमारे अ, कोई रिश्तेदार थे, वो बालोतरा में उनकी कपड़े की अ, जो फैक्ट्री थी उनमें वो ठेकेदार थे।
हम्म, हम्म।
तो घर वालों ने बोल दिया कि भाई अब तो अ, आगे पढ़ाई हो ना हो, इतनी घर की परिस्थितियाँ भी ठीक नहीं है, आप काम पर चले जाओ।
अच्छा।
तो उसमें मैं 2 महीने तक जब हमारी गर्मियों की जो जो छुट्टियाँ हुई थी उसमें बालोतरा में कपड़े की फैक्ट्री में चला गया।
हम्म। मित्रों, अक्सर ऐसा हुआ करता था कि जब छुट्टियां हो जाती थी तो लड़के कहीं काम चले जाते थे, वहां से दो पैसे ले आते थे और उसके बाद फिर आपने स्कूल कंटिन्यूअस किया।
जी।
हम्म।
तो उस टाइम घर वालों ने तो भेजा तो ऐसे था कि भाई आगे भी अ, धंधा ही काम भी करे।
धंधा करें, हम्म।
लेकिन मुझे याद है कि जब 1 महीना 26 दिन लगभग मैं मुझे याद है मैं काम पर था, तो वहाँ पर सुबह 7 बजे उठना पड़ता था, 7 को रात के 11 बजे तक वो कपड़े की जो रंगाई सफाई का काम होता है उसमें बाल्टियाँ धोनी वगैरह, मतलब दिन भर का काम बहुत ज़्यादा होता था।
हम्म। हम्म।
वो काम करने के बाद में लगा कि भाई गिरधर सिंह ये तो तेरे बस बस का नहीं है।
बस का नहीं है। आ, मतलब इतना काम और उस छोटी सी उम्र में इतना काम, अब तो सरकार बाल मजदूरी के भी खिलाफ है, लेकिन उस समय जरूरत थी। फिर आगे क्या हुआ?
जी। फिर आगे नौवीं क्लास में मैंने राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय रानी गांव में एडमिशन लिया।
हम्म
अ, सच बताऊं सर, वहाँ जाने के बाद में अ, मैं थोड़ी गलत संगत में पड़ गया था।
हम्म गलत संगत से यहाँ आपका मतलब बीड़ी, गुटखा, शराब किससे है?
तो जी नहीं, बीड़ी गुटखा शराब ऐसे में नहीं पड़ा, पर जो लड़के पढ़ते नहीं थे उन लड़कों के संपर्क में पड़ गए। तो स्कूल बीच में डेढ़ डेढ़ महीना, दो दो महीना स्कूल बंक करने की ऐसी नौबत आ गई थी। और बीच में बबूल
आ, मित्रों, यहाँ गिरधर सिंह जी ये कहना चाह रहे हैं कि गलत संगत का मतलब इन्होंने बुरी आदतें स्वीकार नहीं की, लेकिन वे ऐसे विद्यार्थियों के साथ हो गए जो स्कूल से भाग जाते थे, स्कूल में कंटिन्यूअस नहीं जाते थे। तो फिर आपको कैसे महसूस हुआ कि मैं गलत कर रहा हूं?
फिर क्या सर, उस समय हम जो कंटे है, जो जो गिल्लोरी आते हैं ना कंटे, तो गिल्लोर वो कंटे खेलते थे हम, और बाकी जो इधर उधर फिरना वगैरह, स्कूल तो जाते नहीं थे।
हाँ हाँ, बिलोर बिलोर, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा।
तो उस बात का नतीजा ये हुआ कि नाइन्थ क्लास में मैं फेल हो गया सर।
मित्रों, नवीं क्लास में फेल, घर की परिस्थितियां विपरीत, और अब ऐसे में किस तरह से गिरधर सिंह ने रास्ता निकाला, आइए आगे बात करते हैं।
नौवीं क्लास में फेल होने के बाद सर, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय रानी गांव में क्या सिस्टम होता था कि जो भी कमज़ोर बच्चे होते थे तो उनके जो फेल होते थे या तो उनको घर वालों को बुलाया जाता था कि भाई आपका बच्चा गलत संगत में है, आपका बच्चा पढ़ नहीं रहा है।
हम्म हम्म
तो उसके बाद में घर वाले वगैरह नहीं आते थे तो उनको एडमिशन नहीं दिया जाता था, क्योंकि जो स्कूल का जो नियम था स्पष्ट नियम था।
ठीक है। हम्म
तो दोबारा जब एडमिशन लेने की बारी आई तो अध्यापक जी ने बोला भाई गिरधर सिंह जी आप तो पधारो, अब आपके लिए यहाँ स्कूल में।
देखिए, ऐसा है कि गिरधर जी इतने बड़े हो गए कि गुरुजी ने भी हाथ जोड़ दिए कि अब आपका मन पढ़ाई में है नहीं, तो फिर आप अपना समय क्यों खराब करते हैं। ऐसे कौन से गुरु रहे कि जो आपके लिए प्रेरणादायक रहे और आपने फिर स्कूल ज्वाइन किया और आगे बढ़े?
प्रेरणादायक तो सर मेरे ग्यारहवीं और बारहवीं में बाबूलाल जी धंधे थे।
हम्म
उनके मैं बाबूलाल जी धंधे की जब पहली बार राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय रानी गांव में पोस्टिंग हुई थी, उस टाइम क्या है मैं थोड़ा बोलने में सर मेरा बोलने का शौक था, तो मैं उस समय प्रार्थना करवा रहा था और उस समय बाबूलाल जी धंधे स्कूल में आए।
हम्म हम्म
तो
और मैं सोच रहा हूं कि मित्रों, इस प्रार्थना को परमात्मा ने सुन लिया और गिरधर सिंह जी कैसे आगे बढ़े धंधे जी के निर्देशन में। आगे बोलिए।
फिर मैं वो धंधे साहब आए तो मैं प्रार्थना वगैरह करवा रहा था। फिर संयोग से ही हमारे क्लास टीचर इलेवेंथ में धंधे साहब ही थे, तो मैं मतलब उस टाइम सिर्फ और सिर्फ धंधे साहब के सामने खुद को अच्छा, बाकी मैं 10वीं तक मतलब एकदम रोल स्टूडेंट ही था लगभग, पर धंधे साहब के सामने खुद को अच्छा प्रस्तुत करने के लिए मैंने सोचा 7-8 दिन 10 दिन थोड़ा मतलब सर के सामने ऐसा रहूं।
हम्म हम्म। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है। देखिए कि आदमी किस तरह से मुखौटे बदलता है, यानी उस समय भी इनको लगा कि नहीं नहीं मैं कुछ अच्छा करके दिखाऊं। बहुत अच्छा, आगे बढ़िए।
जी। फिर आगे वो धंधे साहब क्लास टीचर थे, तो उन्होंने कहा कि भाई गिरधर सिंह ये तो अच्छा बच्चा है।
हम्म।
बाकी स्टूडेंट कहते थे सर ये रोल नंबर 1 है, अच्छा बच्चा नहीं है।
हम्म।
पर फिर मैंने वो 15 दिन के
लेकिन एक शिक्षक के मोटिवेशन से आप ये देखिए, उन्होंने कहा कि लड़का अच्छा है और बाकी लोग कह रहे हैं ठीक नहीं है। अब यहां क्या चेंज हुआ?
यहाँ चेंज ये हुआ कि सर मैं तो अब मैंने तो जो 15 दिन के लिए साहब सभी साहब बाबूलाल जी धंधे के सामने अच्छा रहना था, तो मैंने लगातार कंटिन्यूटी कर दिया कि अब साहब आए हैं तो मैं अच्छा ही रहूँगा इनके सामने।
वेरी गुड, वेरी गुड, आगे बढ़िए।
आगे आ, क्या हुआ कि घर वालों ने फिर वो हाथ खड़े कर दिए कि भाई अभी तो पढ़ता तो है नहीं, और उसमें दो एक बार 9th class में फेल हो गया, 10वीं में भी 53 परसेंटेज ही थे, जैसे तैसे करके पास हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
फिर बाबूलाल जी धंधे साहब मेरे ऊपर पधारे थे, उन्होंने घर वालों को भी समझाया, कहा कि भैया आप, आपका बेटा बढ़िया पढ़ रहा है स्कूल में, अच्छा मतलब पढ़ाई कर रहा है, आप इसको आगे पढ़ाइए।
हम्म। मित्रों, गुरुजन जो सलाह देते हैं उन्हें जिंदगी में मानना चाहिए, क्योंकि वो मार्गदर्शक होते हैं और जिंदगी को बहुत ऊंचाइयों तक ले जाते हैं। बारहवीं क्लास में जब आपने ग्यारहवीं पास की और बारहवीं क्लास में फिर आंगनवाड़ी और खाना पीना, ये क्या क्या स्थिति रही?
जी। ये सर उस समय क्या हुआ कि घर में ऐसी स्थितियाँ कोई
कमजोर थी, जी,
कमज़ोर थी और कोई ऐसी स्थिति पैदा हो गई थी कि पढ़ने के मतलब स्थिति बिल्कुल नहीं थी, बंद ही हो रहा था।
पढ़ना बंद ही हो रहा था। हम्म हम्म
और फिर मैंने घर घर वालों ने स्पष्ट मना कर दिया कि भाई अब आगे पढ़ाई हो नहीं सकती, आप काम पे जाओ।
हम्म।
तो जब 12वीं क्लास के बोर्ड के एग्ज़ाम थे उससे मैं 3 महीने पहले रानीगांव स्कूल में वहीं रहने लग गया।
अच्छा।
हमारे उस समय प्रिंसिपल साहब थे शंकर लाल जी खोरवाड़, जो बाद में जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक रह चुके।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो उनसे निवेदन करके मैं वहीं स्कूल के अंदर कमरा लेके ही वहीं रहने लग गया था।
यानी अब आपका मानस पढ़ाई की ओर हो गया।
हाँ, फिर फिर पढ़ाई की ओर ही पूरा मतलब फिर वो धंधे साहब के नेतृत्व अच्छी पढ़ाई के बदौलत मैं मेरा क्लास में फिर तीसरा स्थान था उस टाइम, मतलब 11वीं क्लास में चौहत्तर चौहत्तर प्रतिशत।
बहुत अच्छा। हम्म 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 हम्म। तो आंगनवाड़ी का आपसे क्या क्या रिश्ता रहा?
जी। जी। उस समय सर जब मैं स्कूल के अंदर रहने लगा तो हमने शंकर लाल जी खोरवाल और पोषाहार के अध्यापक सालू राम जी थे, उनसे निवेदन करके जो पोषाहार का आटा वगैरह जो मिर्चें वगैरह मिलती थी उससे ही खाना वगैरह पकाते थे, खाते थे।
हम्म। अच्छा।
फिर समस्या ये हो गई कि 12वीं बोर्ड के एग्ज़ाम हो गई, तो अब एग्ज़ाम के टाइम तो स्कूल में सर बनता नहीं रहना, पोषाहार बनता नहीं और स्कूल में भी नहीं रह सकते।
आ, वो बनता नहीं है पोषाहार। अच्छा। हम्म
तो मैं बाहर कोई कमरा लेना पड़ा, तो एक दोस्त है हमारे बलऊ के थे प्रहलाद राम चौधरी, तो उसके सहयोग से हम बाहर रहने लगे।
हम्म।
फिर एग्ज़ाम नज़दीक आ गई, वो दोस्त भी उन्होंने भी कमरा दूसरा ले लिया, चेंज कर दिया। फिर क्या करें, फिर मेरे एक
अब यहां आपके सामने खाने का संकट, ऐसी स्थिति।
खाने का संकट पैदा हो गया सर।
मित्रों, एक तरफ परीक्षा, दूसरी तरफ खाने का संकट, और ऐसे इन संकटों में गिरधर सिंह कैसे आगे बढ़े, आइए पूछते हैं।
फिर सर अब कमरे का तो एक था वहाँ पर जुगाड़ हो गया, कोई रानी गांव के थे रहने वाले थे उनका, अब खाना पीना नहीं।
हम्म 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 हम्म
फिर मेरा एक मित्र है तारा तारा के चंपालाल जी, उसके बुआ जी आंगनवाड़ी में लगे हुए थे वहीं रानी गांव के अंदर ही।
अच्छा। अच्छा, रानी गांव में। हम्म
अब वो मेरा दोस्त था तो वो तो मतलब अपनी भावना को समझता ही, मदद करेगा समझता ही था।
मदद करेगा, हम्म हम्म हम्म
अब उसने कहा भाई गिरधर दूसरी तो मैं मदद नहीं कर सकता, पर एक चीज़ है कि यहाँ आंगनवाड़ी का जो किशोरियों के लिए और ये एक, एक थोड़ा नमकीन टाइप का ऐसा आहार बनता था और एक मीठे की ऐसी थैलियाँ आती थी, उसने कहा मैं वो खिला सकता हूँ, इसके अलावा तो भाई वो भी उसके भी तो कुछ नहीं परिस्थितियाँ थी नहीं।
हम्म अच्छा, और उसकी भी परिस्थितियां ऐसी थी। हम्म
उनके बुआ जी जो आंगनवाड़ी में लगे हुए थे वो आंगनवाड़ी की थैलियाँ मुझे ला के देता था, हम पकाते थे, कभी कभार हम उनके साथ ही पढ़ते थे और उनके बुआ जी के घर से ही वो बना के लाता था, हम सब खाते थे।
हम्म चलिए, आंगनबाड़ी से आ, खाना लिया, परिस्थितियां ऐसी रही, आगे चलते रहे। अब जरा ग्रेजुएशन की ओर आइए, देखिए ग्रेजुएशन का मानस कैसे बना।
ग्रेजुएशन का मानस सर के बाद में मेरे वहाँ पर एग्ज़ाम बारहवीं के वहाँ बोर्ड का एग्ज़ाम दे दिया।
हम्म
बारहवीं बोर्ड का एग्ज़ाम देने के बाद में
आप उसमें पोजीशन में रहे, क्या रहा?
जी नहीं, उस उस एग्ज़ाम में मेरा चौथा स्थान था जी स्कूल में।
रानी गांव स्कूल में। मित्रों देखिए, एक तो स्कूल में मन नहीं लगना, परिस्थितियां विपरीत, उसके बाद में भी गुरुजी का डायरेक्शन और स्कूल में चौथे नंबर पर आ जाना, ये है क्रियात्मक सोच, सकारात्मक सोच।
सत सत्तर प्रतिशत मेरे सत्तर पॉइंट पंद्रह प्रतिशत बारहवीं क्लास में बने थे।
आगे बढ़िए। हम्म बहुत अच्छा।
उसके बाद मैं आगे पढ़ाई का बाड़मेर में ग्रेजुएशन करने के लिए आना था। उस
यहाँ घर वालों का विरोध नहीं था?
घर वालों का विरोध तो
अब आप नंबर अच्छे ले आए इसलिए घर वालों को लगा कि अब ये पढ़ेगा,
हाँ बिल्कुल, घर वालों को तो यही था कि भाई फिर फिर घर वालों को भी लगने लग गया, आसपास में सबने कहा भाई सत्तर प्रतिशत बने हैं और पहले ग्यारहवीं में भी क्लास में तीसरा था,
तो जो ठप्पा आप पे लग रहा था वो छूट गया।
हाँ वो ठप्पा हट गया था।
गुड, आगे बढ़िए।
अब आगे सर जब ग्रेजुएशन के बारहवीं के एग्ज़ाम हो, हो गए थे, अब बाड़मेर में ग्रेजुएशन के लिए जाना था, तो मैं कभी कभार कोई वहाँ के स्कूल की कोई खबर होती थी कि दूसरी कोई खबर होती थी, वो देने के लिए दैनिक भास्कर के ऑफिस उधर जाता रहता था।
हम्म अच्छा।
वहाँ एक अच्छे इंसान थे जगदीश जी चारण जो लगे हुए थे, उनको मैंने कहा सर मैं बाड़मेर में आ रहा हूँ, अभी मेरे ग्रेजुएशन बारहवीं हो गई है और ग्रेजुएशन करनी है, तो मुझे यहाँ कोई ऐसा कोई छोटा मोटा अब जॉब दिला दो, जैसा तैसा जॉब दिला दो और मैं रह जाऊँगा और वहाँ काम करूँगा और छुट्टियों में ये काम कर दूँगा, फिर कॉलेज भी हो जाएंगी और काम काज भी करता रहूँगा।
हम्म हम्म वाह। हम्म फिर क्या हुआ?
फिर जब उस टाइम भास्कर का ऑफिस राय कॉलोनी में था सर, तो वहाँ वहाँ जो प्रोडक्शन या अखबार वगैरह छपते हैं अपने रिको एरिया में, उनकी अखबार की जो फैक्ट्री थी, उन्होंने वहाँ फ़ोन किया कि भाई एक सब एक बंदा है और उनको जैसे तैसे करके आप जॉब लगाओ।
हम्म हम्म एक बंदा है, एक लड़का है, नीडी है। हम्म हम्म
तो उन्होंने कहा, तो वहाँ मुझे भास्कर में वहाँ जॉब मिल गई। तो रहने की प्रॉब्लम थी तो जगदीश जी ने बोला कि आप मेरे घर पे भी रह सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
हम्म
और सर आज के इस ज़माने में आप भी मानते हो कि सर बाड़मेर के अंदर एक बिना जान पहचान वाले किसी लड़के को आप एक कहते हो कि मेरे घर पे रह जाना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात बहुत बड़ी बात होती है।
ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। हम्म।
फिर भास्कर के अंदर जब मैं वहाँ अखबार
तो आप उस समय क्या काम करते थे भास्कर में?
उस टाइम जो सुबह से लेकर सुबह पाँच बजे से लेकर शाम को चार पाँच बजे तक वहाँ मैं ऑफिस बॉय का काम करता था।
अच्छा।
और फिर शाम को अलग से जॉब करता था। वहाँ जो अखबार के जो आ, उनकी बाइंडिंग वगैरह होती है, अखबार के बंडल पैक करना, फिर उसको गाड़ियों में डालना वगैरह, अखबार गिनना वगैरह, वो काम होते थे। दिन में मुझे उस टाइम शुरुआत में लगते हुए दो हज़ार रुपये मिलते थे।
अच्छा।
और शाम को जब वो प्रोडक्शन वाला जो काम बाइंडिंग वाला वो करते थे, उसमें मुझे पच्चीस सौ रुपये मिलते थे।
हम्म।
तो कभी जब तक छुट्टियाँ होती थी तब तक वो वो प्रोडक्शन वाला वो भी कर देते थे और दिन में वो भी कर देते। और जब कॉलेज रेगुलर शुरू हो गए उसके बाद में दिन वाला तो वो कर नहीं पाते थे, फिर वो शाम का जो काम होता था वही करते थे।
तो बंद हो गया। हम्म। यानी दिन में और रात में जब आप रेगुलर थे कॉलेज में तो फिर दिन वाला काम तो बंद नहीं हो गया?
जी। जी, जब कॉलेज रेगुलर दिन स्टार्ट हो गए थे उस टाइम मैंने दिन को जाना बंद कर दिया था और रात को जो बाइंडिंग का काम होता था वही करता था।
गिरधर सिंह जी, ग्रेजुएशन तक तो आप पहुंच गए, लेकिन ऐसा मुझे जो सूत्रों से ज्ञात हुआ है कि आपके परिवार में कुछ आत्महत्याएं हुई और आपका भी मन एक बार उचक गया और आपको लगा कि संसार में कुछ नहीं है, मुझे भी इस संसार को छोड़ देना चाहिए, तो ये क्या था?
जी। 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 जी सर, सच बात है बिल्कुल। मेरी दादी जी ने पहले आत्म sucide कर लिया था, उसके बाद में मेरे दो चाचाओं ने, और जब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था उसी दौरान मेरे बड़े भाई थे, विकलांग थे, उन्होंने sucide कर लिया था। तो उसके बाद में जब परिवार की ऐसी स्थिति और एक कोई मतलब आर्थिक स्थिति बिल्कुल लो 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 थी, और घर में परिवार में ऐसे चार चार sucide होने के बाद में और जी।
हम्म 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 हम्म। यानी चारों तरफ संकट। आप ये देखिए, चारों तरफ संकट है और ऐसे संकट में एक तरफ आर्थिक मोर्चा है, दूसरी तरफ ये sucide आत्महत्याओं का मोर्चा है, तीसरी तरफ ग्रेजुएशन की पढ़ाई का मोर्चा है और इन सब के बीच में खड़े हैं गिरधर सिंह।
जी।
कैसे रास्ता आगे निकला?
फिर भाई के sucide करने के बाद में सर मैं एकदम अंदर से टूट गया था, क्योंकि उनसे जो लगाव था
अच्छा।
तो वो एकदम मेरे मन की स्थिति भी मतलब चार पाँच महीने तक तो बिल्कुल एकदम मेंटली रूप से एक पागल टाइप, परेशान टाइप आदमी होता है, उसी टाइप से रहने लगा।
नहीं तो फिर कैसे निकले इस परिस्थिति से?
फिर सर छः एक भाई के sucide को छः महीने हुए थे और मुझे लगा कि कुछ साधन है नहीं, अब एग्ज़ाम वग्ज़ाम उस टाइम भी दे रखे थे, सिलेक्शन होता नहीं है, पढ़ाई में आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है और परिवार में ऐसे है, तो एक बार sucide का ख्याल मेरे मन में भी आया।
हम्म।
मैंने सर वास्तव में बताता हूँ, हम यहाँ सदर थाने के सामने एक रूम था उसमें रहते थे।
हम्म।
मैंने यहाँ तक कि sucide लेटर पूरा लिख दिया था।
अच्छा।
जब जैसे ही लिख के रहा तो उस टाइम मेरे दोस्त, मेरे मित्र, जिसका मैंने पहले भी हम जिक्र किया था, प्रहलाद चौधरी जो प्रहलाद जी पड़ाव के, वो एक देवदूत के रूप में ही आया था।
जिक्र किया, प्रहलाद जी, हाँ। हम्म।
हम उसने दो तीन साल तक मेरा मतलब बढ़िया एक सपोर्ट किया था।
अच्छा। हम्म।
तो उसने वो लेटर लिखते हुए देख लिया, देख लिया तो उसने हाथ से वो देखा, फिर उसकी आंखों में आंसू आ गए।
अच्छा।
उसने कहा कि गिरधर तू क्या कर रहा है, ठीक है ना।
हम्म।
फिर मैंने उसमें सारा जिक्र किया था कि भाई ये बाद में भाई ये, ये ख्याल रखेंगे जो भी।
हम्म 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 ठीक है।
तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा गिरधर तू ऐसे मरने के लिए थोड़े पैदा हुआ है, जो भी हो जैसे भी हो, ज़िंदगी जैसे तैसे चल रही है, मतलब एकदम चलने दे, जो भी होगा देखा जाएगा, कुछ नहीं।
हम्म। अच्छा।
फिर उसके बाद में वो ख्याल थोड़ा दूर हो गया और फिर वापस पढ़ाई के अंदर लग गया।
मित्रों, यहाँ मैं गिरधर सिंह जी को रोक रहा हूं और आपसे कहना चाह रहा हूं कि sucide नोट लिख दिया और ऐसे में एक देवदूत मित्र बनकर के आता है। और अब देखिए जिंदगी का डायरेक्शन बदलता है, और जिंदगी का जब डायरेक्शन बदला, क्योंकि जिंदगी अनमोल है और इसे यूं ही नहीं गंवाया जाना चाहिए। आत्महत्या कायरता है, आत्महत्या महापाप है, और ऐसे से बाहर निकलना। अब देखिए आगे गिरधर सिंह की क्या पोजीशन रहती है। गिरधर सिंह जी, अब मैंने ये सुना कि आप बराबर इम्तिहान ग्रेजुएशन के बाद तो देते रहे, 1913 से लगा करके जब तक आपका जॉब नहीं लगा, आप 21 बार फेल हुए।
जी। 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 जी।
मित्रों वापस दोहरा रहा हूं, एक बार, दो बार, चार बार नहीं, और कितने कितने इम्तिहान दिए और 20 21 बार फेल हुए, यानी 21 इम्तिहान, 21 अलग अलग तरह के इम्तिहान और उन सब में असफलता। ऐसे में व्यक्ति कितना डिप्रेशन में जाता है। लेकिन गिरधर सिंह ने हार नहीं मानी। बताइए इस संबंध में हमारे श्रोताओं को बताइए जो हमें सुन रहे हैं, उन्हें बताइए कि जब आप 21 बार, आपने कौन कौन से एग्जाम दिए, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दें।
मैंने शुरुआत में ये बैंक पीओ है, एसएससी के एग्ज़ाम है और RAJASTHAN पुलिस है, वन रक्षक है, वनपाल है और आईएएस का एग्ज़ाम भी प्री का दे के आया और आरएएस दिया।
अच्छा, आरएएस दिया, हम्म।
बाकी छोटे मोटे एग्ज़ाम जो उस दौरान उस अंतराल में छः सात साल के अंतराल में जो आए, मैंने हर एग्ज़ाम दिया।
हम्म।
और ये पंचायत सहायक वगैरह छोटे मोटे इंटरव्यू होते तो वहाँ भी जाता था कि कहीं छोटी मोटी जॉब लग जाए।
ठीक है।
और अंत में ये जब PATWAR वगैरह इनके भी एग्ज़ाम दिए, PATWAR प्री में हो रखा था, मेंस में थोड़ा पीछे रह गया।
हम्म।
और RAJASTHAN पुलिस में एग्ज़ाम में मेरा सिलेक्शन हो गया था, उसमें हाइट में थोड़ी सी कम थी तो बाहर निकल गया।
हम्म।
और एलडीसी का एग्ज़ाम था कनिष्ठ सहायक का, उसमें एग्ज़ाम में हो गया था, फिर वो टाइप टेस्ट था उसमें पीछे रह गया।
हम्म।
तो और अंत में जब इसका ग्राम विकास अधिकारी का एग्ज़ाम दिया तो उसमें सिलेक्शन हो गया।
मित्रों 21 इम्तिहान और 21 इम्तिहानों में असफलता और ऐसी घनघोर चुनौतियां जो पहाड़ बन करके गिरधर सिंह के सामने खड़ी थी, लेकिन इन्होंने हार नहीं मानी। और जो व्यक्ति हार नहीं मानता है, जीत उसके एक दिन कदम चूमती है। ये जीत कैसे मिली? जो 22वां इम्तिहान आपने दिया और ग्राम विकास अधिकारी जो आप बने, ये कैसे हुआ?
ये सर जो भी एग्ज़ाम होता था उसमें सिलेक्शन नहीं होता था, तो थोड़ा-थोड़ा इम्प्रूवमेंट करता रहता था।
वहां आप डिप्रेशन में नहीं गए, आप इंप्रूव कर रहे थे।
नहीं फिर डिप फिर डिप्रेशन में नहीं गया। एक बार फिर जो जो sucide वाला
जो हमारे बेरोजगार लोग हैं वो इस लाइन को वापस सुने, फेल होना आगे की चुनौती स्वीकार करना है, ये गिरधर जी कह रहे हैं।
हुँ। हुँ।
हाँ।
फिर जब जो अ, sucide वाला जो मैटर हुआ था, लेटर वाला, उसके बाद में तो मैंने सोचा अब एग्ज़ाम ही देना, बस सिलेक्शन होना है, बाकी कुछ नहीं करना।
हम्म। हम्म।
ये तब भी ख़्याल आता आया था क्योंकि जब मैं भास्कर में जब वो बंडल वगैरह डालता था तो उस टाइम मुझे लगा कि मुझे पत्रकार बनना चाहिए। मतलब एक पत्रकार बनने के अंदर जो अ, लगन
अच्छा, आपको लगा कि पत्रकार बनकर के पैसा कमाया जा सकता है, नाम कमाया जा सकता है, जज्बा आप में पत्रकारिता का जागा, लेकिन फिर उस फील्ड को कैसे छोड़ दिया?
हाँ, हाँ। जागा। उसमें ये हुआ कि सर मैंने उसमें दैनिक भास्कर में जो भी अफ़सर थे उनसे निवेदन किया कि मुझे पत्रकार बनना है, तो उन्होंने कहा बना देंगे, आजा।
हम्म। हम्म।
फिर वो कंप्यूटर वगैरह सिखाया उन्होंने, अच्छा मुझे सपोर्ट किया।
अच्छा।
अपने पूनम सिंह जी है, ये शांति प्रकाश जी गौड़ थे वगैरह, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया कि भाई तू सीख जाएगा, ठीक है।
हम्म।
तो मैं कंप्यूटर वगैरह टाइपिंग वगैरह सब सीखा और ये छोटी मोटी खबरें भी बनाने लगा।
अच्छा।
फिर अ, मैंने देखा उस टाइम शांति प्रकाश जी गौड़, ये भवानी प्रकाश जी, ये स्वयं अच्छे पत्रकार थे और वो भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे थे।
मित्रों, यहाँ मैं गिरधर सिंह जी को रोक रहा हूं और आपके लिए एक बात कहना चाह रहा हूं कि इतने बड़े लोग भी जो उस समूह में हैं, इतना बड़ा काम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने देखा कि ये लोग भी कंपटीशन में हैं, तो आपका मन फिर कंपटीशन की ओर मुड़ा।
मैं कंपटीशन में हो गया। फिर मैंने सोचा अब जो भी हो तैयारी करनी है और सिलेक्शन होना है, सरकारी सर्विस के अलावा कुछ नहीं करना है, इसके अलावा कुछ भी करना ना।
ये आपका दृढ़ लक्ष्य था। और ग्राम विकास अधिकारी जब आप बने इतनी चुनौतियों के बाद, तो कैसा लगा गांव में, कैसा लगा?
जी। सर गांव में सर बि, बिल्कुल माता जी पिता उन्हें सर इतना अच्छा लगा।
आपके पिताजी माताजी अभी विराजमान हैं, उन्हें कैसा लगा?
मैं बताता हूँ, दीपावली 2013 में जब दीपावली थी, उसमें दीपावली के दूसरे दिन मेरे भाई की डेथ हुई थी, बड़ी भाई की।
ओ।
और संयोगवश 2018 में जब दीपावली थी, दीपावली के पहले दिन ही मेरा ग्राम विकास अधिकारी में सिलेक्शन हो गया।
हम्म।
और मैं उस टाइम ये एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है अपने लक्ष्मी नगर में नया खुला था, उस टाइम मैं वहाँ पर कोचिंग में जो पढ़ाते थे उनके खाना बनाता था।
हम्म हम्म। अच्छा।
खाना बनाने का टाइम था तो मैं
मीन्स आपने लोगों के लिए रोटियां भी बनाई, खाना भी बनाया।
बिल्कुल बिल्कुल।
मित्रों, आप सुनते रहिए, मैं जिस शख्सियत से बात कर रहा हूं, चुनौतियों से बात कर रहा हूं, आप समझे, आगे बढ़े।
और खाना मैं इसी कारण बनाता था ताकि मैं अगर कोचिंग में जाऊंगा, उनके खाना वगैरह बनाऊंगा तो मुझे कोचिंग में फ्री में पढ़ने को मिल जाएगा।
हम्म।
और तीन दो खाने में तो दो घंटे सुबह और दो घंटे शाम को लगते हैं, बाकी मैंने बाकी का जो टाइम बचेगा उसमें पढ़ाई भी हो जाएगी और कोचिंग में मुझे फ्री में पढ़ने को मिल जाएगा।
अच्छा।
और जो खर्चे पानी के मुझे तीन हज़ार रुपये वो देते थे, तो उस टाइम मेरा पढ़ाई का जो खर्चा था वो भी निकल जाता था।
हम्म। ठीक है। अब जब आप ग्राम विकास अधिकारी बने तो पहला ख्याल आपका क्या आया?
जी।
आपने किसको धन्यवाद दिया?
सबसे पहला ख्याल, मैंने सबसे पहला फ़ोन किया प्रहलाद चौधरी को,
जो आपके मित्र थे और जिन्होंने आपकी जिंदगी बचाई।
बिल्कुल।
मैंने उनको फ़ोन किया कि भाई जिसकी बदौलत मैं आज ज़िंदा हूँ और जिसने ही मेरा हौसला बढ़ाया था। और
प्रहलाद जी अगर हमारा इंटरव्यू सुन रहे हैं तो उन्हें इस पुण्य कार्य के लिए बधाई, आशीर्वाद। आगे बढ़िए।
फिर दूसरा फ़ोन मैंने घर पे किया पिताजी को, तो पिताजी को तो विश्वास ही नहीं हुआ क्योंकि हर बार हाँ भाई दो बीस इक्कीस एग्ज़ाम में फेल हो चुका था और हर हर बार एग्ज़ाम में कहीं थोड़ा बहुत मान लो ये पुलिस में था तो एग्ज़ाम में हुआ और फिर हाइट में पीछे रह गया, टाइपिंग में हुआ उसमें पीछे रह गया।
वाह। हम्म।
तो उनको उनको पहले तो अच्छी खबर आती थी कि भाई एग्ज़ाम में हो गया, फिर सोचते थे फेल हो गया।
कोई न कोई कारण बनता रहा। हम्म।
तो इस इस बार पिताजी ने पूछा कि हुआ तो है पक्का या नहीं हुआ है?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
फिर मैंने कहा हो गया है सिलेक्शन। तो फिर तो हाँ सर वो सीधे अपने माँ कुलदेवी के मंदिर में।
अच्छा, अभी ये ये माँ कुलदेवी की कृपा रही, माता पिता का आशीर्वाद रहा, मित्रों की दुआएं रही, और इसके पीछे मित्रों सबसे बड़ी बात थी हिम्मत न हारना।
जी। जी। जी।
चलते चलते अभी आप ग्राम विकास अधिकारी हैं और गांव का विकास, गरीब लोगों की मदद का कभी आपके दिमाग में ख्याल आता है क्या?
जी सर। बिल्कुल सर, मैं और मेरी हमेशा कोशिश यही रहती है। मैंने तीन साल में, अभी मेरी साढ़े तीन साल हुई नौकरी हुई है, मैंने पाँच छः पंचायतें चेंज की है और मैं सिर्फ सही और सटीक जो होता है वही करता हूँ और आम आदमी के हित में और गरीब आदमी का हित कभी मरने नहीं देता हूँ।
अच्छा,
उनका काम होता है वही करता हूँ, भले शायद मेरे ऊपर कई सारे पॉलिटिकल प्रेशर भी आते हैं, इधर उधर आते हैं, लेकिन मेरा
देखिए इस पोस्ट पे पॉलिटिकली प्रेशर है, दूसरे जन नेताओं के प्रेशर है, ये तो आप पे आते होंगे।
जी। जी। बिल्कुल सर आते हैं। ये तो अब ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज की ये ऐसी पोस्ट है क्योंकि गांव में एक ग्राम विकास अधिकारी होता है जो राज्य सरकार और केंद्र सरकार की जी वो जो भी योजनाएं होती है उनको इम्प्लीमेंट करने का काम उनका ही होता है।
हम्म। उसका नुमाइंदा है। हम्म। हम्म।
तो प्रेशर तो बहुत आता है, निश्चित रूप से हर चीज़ का प्रेशर होता है, पर उनको तो हैंडल कर देते हैं।
हम्म। क्योंकि आपने इतनी सारी परिस्थितियां और चुनौतियों को जब हैंडल किया तो नेताओं तो को तो हैंडल करना इतना इजी इजी है।
जी। हाँ सर वो
चलिए, ये बहुत अच्छी बात यह है कि आपने जो दुख देखे हैं, आप चाहते हैं कि गरीबों को दुख न मिले, हम उनके मददगार बने।
जी। जी।
चलते चलते हमारे वे युवक जो अभी नौकरी की तलाश में है, बरसों से बेरोजगार है, आपने क्या कहना चाहिए?
जी। मैं उन्हें सर यही संदेश देना चाहता हूँ कि अगर आपके अंदर जोश, जज्बा, जुनून, हिम्मत और कुछ कर दिखाने की तमन्ना है तो दुनिया की कोई ताकत आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती। और अपने को दीनहीन मानकर बैठ गए तो शायद इन तीनों लोकों में ऐसी कोई हस्ती नहीं जो आपको ऊपर उठा सके। तो आप जोश और जज्बा बना के रखें, जज्बा है तो आपको कोई नहीं रोक सकता। और आपके अंदर की, आपके बाहर की परिस्थितियां चाहे कैसी भी हो, ये कोई मायना नहीं रखता। जब तक आपके अंदर की आग जिंदा है दुनिया की कोई ताकत आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती।
हम्म। जब तक आपके अंदर की आग जिंदा है, आपका जज्बा जिंदा रहना चाहिए, आप जिंदा रहें, आगे बढ़ें और किसी भी परिस्थिति, आप देखिए कि गिरधर सिंह जी के जीवन की चुनौतियां, परिस्थितियां क्या कुछ रही, आप भी एक बार सुन करके हैरान रह गए होंगे कि ऐसी स्थितियों में भी व्यक्ति निकल गया। मित्रों निकल सकते हैं। और गिरधर सिंह जी आप आए, आपने हमारे सारे श्रोताओं को अपनी संघर्ष की कहानी और सफलता तक की जो एक पूरी की पूरी एपिसोड आपने जो हमारे दर्शकों को, हमारे श्रोताओं को जो आपने बताया है, मैं सोच रहा हूं कि ये इन लोगों के जीवन में एक नया जोश पैदा करेगा, जज्बा पैदा करेगा।
जी।
गिरधर सिंह जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप BICE E-LEARNING स्टूडियो में आए और हमारे सारे मित्रों के साथ रूबरू हुए। मित्रों, गिरधर सिंह जी का इंटरव्यू तो यहाँ समाप्त हो रहा है, लेकिन आपके अंदर एक नया जोश, एक नया जज्बा, कुछ नया करने का एक जुनून हमेशा के लिए पैदा रहना चाहिए। फिर अगले एपिसोड में किसी शख्सियत के साथ मैं आपसे रूबरू होऊंगा। खुश रहें, मस्त रहें, प्रसन्न रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।